मित्रो आजे आपने सेमेस्टर त्रण ना एलेक्ट्रोनिक कॉंपोनेंट एन्ड सर्कीट नामना सब्जेक्ट भनवा माटे पेगा जाया छी तो आ सब्जेक्ट ने आपने टुंक मा कैशू ECC बरोबर मित्रो आज सब्जेक्ट मा भनवा नुशू आउशे तो बिजिगली आज सब्जेक्ट ने अंदर एलेक्ट्रोनिक कॉंपोनेंट विशे आपने अभ्यास करी सू अवे तमनी थसे के इलेक्ट्रोनिक कॉंपोनेंट विशू तो आपने ख्याल चे के कोईपण पदार थो है ते नत्रन प्रकार होई बरोबर पहलू अशे कंड़क्टर बरोबर बिजू अशे इन्सुलेटर बरोबर अने त्रीजू अशे सेमी कंड़क्टर बरोबर तो आजे इलेक्ट्रोनिक कॉंपोनेंट चे ए इलेक्ट्रोनिक कॉंपोनेंट ए सेमी कंड़क्टर माती बनावा मावे जे गुछराती जो ये तो कंड़क्टर नहीं के वास है वाहक पदार बरोबर इन्सुलेटर नहीं के वास है अवाहक पदार अने सेमी कंड़ आपने उलीक्ट्रोनिक खोंपोनेंट ये सेमिकंड़क्टर माथी बनावा मां आवे छे आपने एलेक्ट्रोनिक कोंपोनेंट न उप्योग खुबद पुषकड प्रमणमाँ आपड़ी रुजिंदी जीवन नी येंदर तैनों उप्योग थतो आँचे एनु तमने एक सरस्मजानु दरना पूतो आपणों मोबैल नुँ चार्ज करा माटे जे चारजर आपड़े जे यूज करता होई ये जे बरोबर ते चारजर पन सेमिकंडक्टर मटेरियल नुद बनेलू होई जे एटले ए नी बनावट पन ए आ सब्जेक्ट नी अंदर तमे सिख्षो बरोबर बीजी ओस्तु के आपड़ी जे नॉर्मल जे पावर सिस्टम जे बरोबर ए पावर सिस्टम ने अंदर पन इलेक्टोनिक कंपोनेंटनों खुब जे बहडा प्रमाणमा उप्योग थाए जे अपने कया कया डीवाइस इस बनीशू तो पहला बनीशू डा अंजिस्टर बरोबर तेना पहले बनीशू एम्पलिफायर ओसिल्लेटर अलग गलग प्रकारनी स्वीचिंग सर्कीट वेव शेपिंग सर्कीट अने पावर सप्लाई विसे आपड़े आ सब्जेक्ट नी अंदर अभ्यास करी सो बरोबर मित्रों डीसीसी नी अंदर आपड डीसी आपड़े और वाहक पडार्थ होये तो तैना अवरोध खूब अचो वै और वाहक पडार्थ होये तो तैना अवरोध खूब अधार्य होये आन्य और्दवाहक पदार्थ नो अउरोद ए वाहक और आवाहक नी वच्चे नी रेंज नो होये छे एटले आ सब्जेक्ट बनता पेला सोव प्रतम आपने ओर्दवाहक पदार्थ नी जे परमाणी आक परमाणों बंदारन होये एना विशे आपणे अब्यास करीशुग बड़बर तेना पची जो यह तो आ सब्जेक्ट नी टीचिंग स्किम नी अंदर वीक ना 4 लेक्चर और एक लेबरोटरी एम करने टोटल 6 क्रेडिट नो आ सब्जेक्ट छे इटले 6 क्रेडिट नो सब्जेक्ट हो है तो ए मातमे जो वधारे मेनत करो तो जीटियों नी अंदर वधारे मारक आवानी संभावना रहती हो है जह एनी जे एक्जमीनिसन स्कीम जे जह जो ए तो 6 3 मारक नी जीटियों नी एक्जम 3 इस मारक नी कॉलेज नी मिल्स नी जीम नी एक्जम आणने 50 मारक यह तमारी प्रेक्टिकल एक्जम यतले तमारू सब्मिशन अन्य तमारू और लेबरोटरी वर्गणा M, टोटल तमें सरवाड़कोर 173 वत्ता 30 वत्ता 20 वत्ता 30 बराबर 150 मार्कनों तमारों सब्जेक्ट थसे बरोबर, बीजेक बात कर लेए तो धरेक चेप्टर नी अन्ते तमने assignment आपपामा आउशे, बरोबर, ए assignment तमारे regular submit करवानू रहेशे बरोबर, मित्रो तमने आभी जली ते 10 अठवाड़ी बे ले वीडियो लेक्चर मडता रहेशे बरोबर, आने एनी अन्दर तमने आपणा जे subject ना जे topic छे ते वनावामा आउशे आ subject माँ आपणे सू-सू भणी सू तेना विशे नो एक ख्याल आपणे ले लेई लेए तो total आ subject ए पांच चेप्टर माँ, सोरी, 6 चेप्टर माँ आ subject डिवाइड थाईडो चे बरोबर, पहलु चेप्टर जो ये तो पहला चेप्टर नू नाम जे semiconductor diode अने तेनी अप्लिकेशन मित्रो आ जे diode नाम जे semiconductor device रही हूँ ए सौथी basic electronic component हे वाए बरोबर, कोईपण सब्जेक्ट चीको होए तो एनू एक बेजिक होए तेम आख़्ा सब्जेक्ट नू बेजिक आट डायोड एनी अंदर रहेलू छे बरोबर, डायोड समझता पहला तमारे बे प्रकार ना semiconductor समझवा पड़ से P प्रकार नू समिकंड़क्टर ने N प्रकार नू समिकंड़क्टर तेना बची P N जंक्शन डायोड एटले शू तेज होईशू रेक्टिफायर एटले शू, मित्रो रेक्टिफायर एटले वीजू कसूज नी, पन ज्यारे तमारे AC नू DC मा रुपा अंतर करवू होए त्यारे जे इलेक्ट्रोनिक सर्कीट नू उप्योग था है, तेने आपने शू कैईशू, रेक्टिफायर कैईशू बरबर, मित्रो फिल्टर एटले शू, तो ते पन आपने जोईशू, कि तमारा वेफोर्म नी अंदर, पावर सप्लाय नी अंदर, जो कोई डिस्टोर्शन, अथवा नोईज आउतो होए तो तेने दूर करवा माटे आपने फिल्टर नू उप्योग करीशू, बरबर, अन्या पी एन जंक्सन, आ डायोड बनावा माटे खुब जगत्यानी वस्तू जंक्सन, तो ये जंक्सन नी बनावट कहले लिते करीशको, तेनू मेनुफेक्ट्चरीन तमें कहले लिते करीश तेना विस्ते भी आपने पहला चेप्ट्र माब्यास करीशू, बरबर, बीजा चेप्ट्र नी अंदर आपने ट्रांजिस्टर विस्ते अब्यास करीशू, तो त्रांजिस्टर नी अंदर पाण, ट्रांजिस्टर नू फोर्मेशन, एटे ट्रांजिस्टर कहले लिते प्रकारों काया, ट्रांजिस्टर ना त्रन प्रकार ना कन्फिउग्रेसन होई छे एक CB कन्फिउग्रेसन, CE कन्फिउग्रेसन, CC कन्फिउग्रेसन, CB ये टले Common Base, Common Emitter, Common Collector कन्फिउग्रेसन तेना पची वोल्टेज एम्प्लिफायर विसे अभ्यास करीशू अने तेना पची पावर एम्प्लिफायर विसे अभ्यास करीशू तेना पचीनू चेप्टर छे ओसिलेटर आ चेप्टर खुब जनानू चेप्टर छे जमा अपने ओसिलेटर ने काल्य पत्दती अने अलग-अलग प्रकार ना ओसे लिटरों विसे अभ्यास करीशू तेना पछी चोथा नंबर ना चैप्टर नी अंदर स्पेस्यल प्रकार ना सेमिकंडक्टर डीवाईज विसे अभ्यास करीशू बरबर आपने अत्यार सुथी मा बे सेमिकंडक्टर डिवाइज नाम साम्ड़ेया पेड़ा बिजाया चेप्टर नी अंदर एक डायोड और बिजो ट्रांजिस्टर तेना सिवाय पन अलग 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 घणा बदा नितरो आजना 21 सजी नी अंदर सौथी बदारे अलग अलग सेमिकंडक्टर डिवाइज इस हाल इंडस्टरी नी अंदर यूस्थ थता होगे तेमा थी चोथा चेप्टर नी अंदर आपने जेहर डायोड, फोटो डायोड, LDR, फोटो वल्टेक सेल, LED, FET, मॉसफेट, डायाक, UJT, ट्रायाक अने SCR वी से अभ्यास करी सो नितरो आप बद्धाज ए इलेक्ट्रोनिक्स ना बेजिक कॉंपोनेंट कही सका है नितरो एना पचे आपने बे अलग प्रकार नी चीप वी से बणी सो एक चे ओपैंप, ऑपरेशनल एमप्लिफायर आने बीजू चे IC555 जेनो उप्योग टाइमर जडिके करी सको तमारी को इवी अप्लिकेशन होए के जैनी अंदर अमुक समय पची अमुक वस्तुनू अमुक डिवाइज नू अपरेट थाओ जरूरी होए तो चारी तमें आ IC555 नामनी सरकीट नो तमें उप्योग करी सको जो एक नानी येवी चीप आउती होजे बरबर एचीप नो उप्योग करी जे तमें तमारी जोईतो टाइमिंग तमें सेट करी सको दो बरबर आ आपने भणी सू चेप्टर नंबर 5 नी अंदर अपरेशनल अम्प्लिफायर अने IC555 आपने भणी सू चेप्टर नंबर 5 जरू नाम चे IC बरबर IC नो पूरु नाम था है इंटीग्रेटेड सर्कीट एटले एकज चीप नी अंदर घणी बदी वस्तु अंदर आवे जोएमा घणा बदा सेमिकंड़क्टर डिवाइस यानी अंदर आवे लागता होगे बरबर एणे क्या आपने बणी सू रेगुलेटेड पावर स सप्लाई बरबर मित्रों पावर सप्लाई एटले एक एवो डिवाइस के जहमा थी आपने वॉल्टेज अने करेंट मढ़ी रहे बरबर तो आपने बदा रेगुलेटेड नो मिनिंग शू थे हो रेगुलेटेड नो मिनिंग गे था हो कि तमारी जरुल्यात मुझब तमारे जेटला वॉल्टेज जोईता होए फिवारे जेटलो करण्ड जोईतो होए एक चर्णड औने वॉल्टेज पावर सप्लाई प्रुवाइड करे तो तेने क्या वासले रेगुलेटेड पावर सप्लाई तो येना पन घणा बदा प्रकार जरु शंट वाल्टेज रेगुले तमारा PC नहीं अंदर जे घ्रहां बद्धा तम्हें PC नहीं अंदर एक RAM होए बड़ावबर PC नहीं अंदर एक RAM होए बड़ावबर विजु फोई एक HARDX अशा है जयने अपने HDD कई है ता बद्धाने पावर सप्ला भीजू मोनिटर होये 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 ता बद् पावर नी वेंचनी करवानू काम कोण कडशे आ SMPS कडशे जिस CPU नी अंदर पाछड ना भागया आएलू होय चे बड़ोबर तो आ SMPS विसे भी आपड़े ख्याल लेशू और UPS विसे भी आपड़े ख्याल लेशू बड़ोबर आजे तम्हें जोसो तो दरेक ना गर्नी अंद UPS वासे विसे ब्लोबर अजे भी आपड़ा रागता था है यह गदाच लएट जहतीरे बड़ोबर तो आपड़े जेमल असी सप्रावर सप्लाइ बाढ़े शकी तो आई उब डिवाइसे जैने कई कईछे UPS तो आ बेच दिवाइज विषे नो ख्याल पाण आपने चेप्टर नि अंदर लाई शू बरोबर इटले मित्रों तमें सब्जेक्ट जोशो तो सब्जेक्ट नि अंदर आपने electronic component विषे electronic devices विषे नो अभ्यास करवाना ची बरोबर इटले यवे पचीना लेक्चर नी अंदर आपड़े चेप्टर नंबर एक नी शरुवाद करीशू बरोबर तो आजना माटे आटलूज राथले अशर आखोचू के तमने सब्जेक्ट विशेनो बेजिक ख्याल आवी गए होसे आउजू